Hello students, welcome to my class. My name is Lata Rawat और हम पढ़ रहे हैं चैप्टर सर्कल। सो, आज का जो लेक्चर है वहाँ से हम स्टार्ट करने वाले हैं सर्कल चैप्टर। सो बेसिकली सर्कल चैप्टर में हम बात करेंगे सर्कल के बारे में, उसके कंपोनेंट्स के बारे में, like diameter, radius, chord, segment, sector etcetera. And साथ ही साथ हम टेंजेंट्स के बारे में पढ़ेंगे यहाँ पर और देखेंगे टेंजेंट और सर्कल का क्या रिलेशन है और साथ ही साथ कुछ थ्योरम्स भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो सर्कल चैप्टर में आपको पता है सर्कल क्या होता है, एक राउंड शेप, ठीक है, जिसके कोई कॉर्नर्स नहीं होते, वर्टेक्स नहीं होती। ओके, चलिए अब यहाँ पर आप देखिए। सो इंट्रोडक्शन में सबसे पहले यहाँ पर रेडियस एंड डायमीटर की हम बात करेंगे। ये सब आपको ऑलरेडी पता है, आप अर्लियर क्लासेस में पढ़ चुके हैं, एक बार रिकॉल हम कर लेते हैं। So a circle is a set of all the points in the plane which are in the constant distance from the fixed point. क्या बोला गया है, अगर सर्कल की डेफिनेशन अगर हम बोले तो सर्कल की डेफिनेशन क्या होगी? सर्कल क्या है, एक सेट है पॉइंट्स का जो एक पर्टिकुलर पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस में है, ठीक है। That means अगर मैं यहाँ पे एक पॉइंट यहाँ पे रखूं, एक पॉइंट मैंने यहाँ रखा, एक पॉइंट यहाँ रखा, एक पॉइंट यहाँ रखा और एक पर्टिकुलर डिस्टेंस इस पॉइंट से, इस पॉइंट से ये इतनी सी डिस्टेंस पे, ये भी सेम डिस्टेंस पे, ये भी सेम है, ऐसे ही बहुत सारे पॉइंट्स जब मिलते हैं तो ये पॉइंट्स का जो सेट होता है जो एक पर्टिकुलर पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे है, इन सेट को हम क्या बोलते हैं, ये सेट क्या फॉर्म करता है, सर्कल फॉर्म करता है, ठीक है। सो इस तरीके से इसकी डेफिनेशन होती है। Now the fix point is called the centre. इस फिक्स पॉइंट को क्या कहा जाता है, सेंटर कहा जाता है, ठीक है, और centre of the circle and the constant distance is called the radius of the circle. और जो कांस्टेंट डिस्टेंस होती है उसे क्या कहा जाता है, जो कांस्टेंट डिस्टेंस होती है उसे क्या कहा जाता है, radius of the circle. That means यहाँ पे ये आपको सर्कल दिख रहा है, ठीक है, बीच में जो पार्ट है ये क्या कहलाएगा हमारा सेंटर, और इस सेंटर से इस आउटर जो यहाँ इसके बाहर वाले जो पॉइंट्स हैं इन पर जो लाइन सीधी कहीं पे भी होगी वो क्या कहलाएगा हमारा रेडियस, जिसको हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब आप किसी भी पॉइंट पे बाहर सरकमफेरेंस पे आप किसी भी पॉइंट पर जाओ, ये सारी ही लेंथ क्या कहलाएगी, <clears throat> क्या कहलाएगी, रेडियस कहलाएगी। ओके, चलिए। So a circle with centre O and radius R is generally written as this. अब यहां पर आप देखिए, अगर सेंटर O, O है, ठीक है, मान लीजिए सेंटर यहाँ O है और रेडियस R है, तो इसको किस तरीके से लिखा जाएगा, C O comma R, ठीक है, इस तरीके से भी रिप्रेजेंट किया जाता है। A line segment formed by joining the two points on the circle <clears throat> and passing through the center of a circle is called the diameter of the circle. अब बात कर रहे हैं हम डायामीटर की। अब डायामीटर क्या होता है, देखिए मेरे पास यहाँ पर सर्कल है, ठीक है, यहाँ सेंटर है, मैं कोई दो पॉइंट लूं, यहाँ पर बाहर सर्कल में दो पॉइंट मैं लेती हूँ और उसको मैं ज्वाइन करती हूँ, और वो लाइन अगर सेंटर से पास हो रही है तो ये जो लाइन कहलाएगी ये क्या कहलाएगी, हमारी डायामीटर कहलाएगी। क्या कहलाएगी? डायामीटर, ठीक है। तो ऐसी लाइन, यस को हम बोल सकते हैं कॉर्ड, ये कॉर्ड भी कहलाती है, लेकिन कॉर्ड अलग-अलग तरह के होते हैं। कॉर्ड क्या होते हैं, सेंटर से पास होते भी हैं और नहीं भी होते हैं, लेकिन ऐसा कॉर्ड जो सेंटर से पास हो वो क्या कहलाता है, डायमीटर। दोबारा इस डेफिनेशन को पढ़ो। अ लाइन सेगमेंट, एक लाइन सेगमेंट फॉर्म किससे फॉर्म होती है, joining the two points on the circle, circle के दो पॉइंट्स को ज्वाइन करके बनती है, uh, and passing through the centre, और सेंटर से भी पास होके जाती है, उसी को हम क्या बोलते हैं यहाँ पर, डायामीटर कहते हैं। ओके, चलिए, तो ये बात की हमने रेडियस एंड डायामीटर, लेकिन सर्कल के और भी कंपोनेंट्स हैं, उनके बारे में भी हम डिस्कस करते हैं, जैसे कि कॉर्ड। अभी आपको बताया डायामीटर भी क्या होता है, एक कॉर्ड ही होता है, ठीक है। The straight line segment whose both end points touch the surface of a circle. क्या बोला गया है, सर्कल के ऐसे दो पॉइंट, ठीक है, जैसे ये लाइन सेगमेंट है कॉर्ड, जो क्या होते हैं, एंड पॉइंट होते हैं किसके, सरफेस ऑफ द सर्कल के। जो <clears throat> फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं बना के बताती हूँ आपको, यहाँ पर ये सर्कल है, ठीक है, यहाँ सरफेस पे, सर्कल के सरफेस पे मैंने दो पॉइंट ले लिए और इन्हें ज्वाइन कर दिया, तो ये क्या कहलाएगा, ये लाइन सेगमेंट क्या कहलाएगा, कॉर्ड कहलाएगा। अब ये कॉर्ड कैसे भी हो सकता है, इधर से ले लो आप, जरूरी नहीं है कि ये सेंटर से ही पास हो। अगर ये सेंटर से पास होता है तो वो भी कॉर्ड हुआ और साथ ही साथ वो डायामीटर ऑफ द सर्कल भी कहलाता है। ओके, सो कॉर्ड क्या होते हैं, सरफेस पे किसी दो पॉइंट की जो ज्वाइनिंग लाइन होती है, लाइन सेगमेंट जो बनता है, वो क्या कहलाता है, कॉर्ड कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास arc. It is basically the connected curve of a circle. यहां पर आप देख रहे होंगे आर्क, दैट मीन्स यहां से ये पॉइंट, तो अगर मैं यहां पर एक सर्कल ड्रॉ करती हूं इस तरीके से, और इस सर्कल में, इस सर्कल के सरफेस पे ये जो मैं एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, तो ये जो पार्ट है सर्कल का ही कर्व जो लाइन है यहाँ पर, ये क्या कहलाता है, आर्क कहलाता है, ठीक है। अब ये जितना ज्यादा बड़ा होगा वो मेजर आर्क, जो स्मॉल होगा वो माइनर आर्क। ओके, चलिए, सो अब बात करते हैं सेक्टर की। सेक्टर क्या होता है, a region bounded by two radii and an arc. एक ऐसा रीजन, एक ऐसा एरिया जो किससे बाउंडेड है, दो रेडियाई मतलब रेडियस से एंड वन आर्क से। अगर इसी में ही, इसमें ही मैं क्या कर दूं, इसमें ही मैं एक सेंटर से यहां इस तरीके से ज्वाइन कर दूं, तो मुझे पता है ये रेडियस है, ये भी रेडियस है और ये आर्क है। सो ये बीच वाला जो एरिया होगा ये क्या कहलाएगा, हमारा सेक्टर कहलाएगा। सो अब आप पढ़ोगे a region bounded by two radii, two radii that means दो रेडियस एंड एन आर्क। और एक आर्क से और दो रेडियस से जो कवर है, बाउंडेड जो एरिया होता है, वो हमारा क्या कहलाता है? सेक्टर कहलाता है। ओके, चलिए अब बात करेंगे हम सेगमेंट की। सेगमेंट क्या होता है, ठीक है। अब आप देख रहे होंगे सेगमेंट भी यहाँ पर क्या है, कुछ इस तरीके से, ये पार्ट पूरा सर्कल का। देखिए अ रीजन, ये भी एक एरिया है बाउंडेड बाय अ कॉर्ड। यहाँ पर किससे बाउंड हो रहा है? एक कॉर्ड से एंड आर्क से, lying between the chords and point. और कॉर्ड के एंड पॉइंट तक ये क्या करता है? लाई करता है। It is to be noted that segment do not contain the centre. और सेगमेंट, अ, जो सेंटर है उसे कंटेन नहीं करता। आप ध्यान देंगे जब मैंने यहाँ पे सेक्टर बनाया था तो ये सेंटर से जा रहा है, यहाँ पर मेरा सेंटर है। ओके, ये क्या है बीच में? सेंटर है, जिसको मैं ओ से डिनोट कर रही हूँ, ठीक है। लेकिन अगर अब मैं यहाँ पर एक सर्कल बनाती हूँ, अब यहाँ पर एक मैं यहाँ पर इस तरीके से कॉर्ड मैंने बना दिया, इस कॉर्ड और एक ये आर्क, इससे रिलेटेड, अब सेंटर तो यहाँ बीच में है, ठीक है, तो ये सेगमेंट और ये आर्क, इन दोनों से कवर्ड जो एरिया होता है वो क्या कहलाता है हमारा? वो कहलाता है सेगमेंट। ये क्या कहलाएगा? सेगमेंट, ठीक है। और ये क्या कहलाता है हमारा? सेक्टर, ठीक है। चलिए, सो, आपको समझ में आ गए कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं। यहाँ पर आर्क है जो क्या होता है, सरफेस का कॉर्नर पार्ट होता है, ठीक है। सेक्टर क्या होता है, दो रेडियाई और एक, अ, आर्क से जो घिरा हुआ बाउंडेड जो एरिया होता है वो सेक्टर कहलाता है। और सेगमेंट क्या कहलाता है, एक कॉर्ड और एक आर्क, इन दोनों से बाउंडेड जो, अ, बाउंडेड जो एरिया होता है वो क्या कहलाता है, सेगमेंट। और सेगमेंट में सेंटर काउंट नहीं होता, मतलब सेंटर उसमें नहीं आता। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर हम बात करते हैं सेकेंड की। क्या होता है secant? A line which intersect a circle in two uh, distinct point is called a secant of the circle. यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक सर्कल है और यहाँ पर PQ, PQ एक लाइन है, यहाँ पर PQ क्या है, एक लाइन है, और ये हमारे पास क्या आ गया, सर्कल। सो एक लाइन जो है वो जब सर्कल को दो पॉइंट पर कट करके जाती है, दो पॉइंट पे कट कर रही है, यहाँ पर एक तो पॉइंट है यहाँ पर ए, एक पॉइंट है यहाँ पर बी, इस दो पॉइंट पे जब कट करके जाती है, जैसे कि PQ is a line which intersect a circle in two distinct points A and B, so PQ is called, PQ is called secant. तो वो जो लाइन होती है वो क्या कहलाती है, सेकेंट कहलाती है। जैसे कि अभी हमने सेगमेंट में पढ़ा था, यहाँ पे कुछ इस तरीके से, इसे क्या कह लेंगे, इस पार्ट को हम क्या बोलेंगे, सेगमेंट कहेंगे।
और साथ ही साथ यहाँ पर इसको हम क्या बोलते हैं, ये जो पार्ट होता है इसे हम बोलते हैं कॉर्ड। लेकिन ये कॉर्ड जो होता है ये यहीं से, इसके दोनों एंड पॉइंट ओनली सर्कल में ही रहेंगे। सर्कल के जो एंड पॉइंट्स जहां पर ये इंटरसेक्ट हो रहा है वही क्या कहलाते हैं, यहाँ पर इसका एंड पॉइंट वो कहलाता है, ठीक है, इस कॉर्ड का। लेकिन यहाँ पर ये कॉर्ड नहीं है, ये क्या है, एक लाइन है जो स-, सर्कल को दो पॉइंट पे कट करके जाती है, तो वो लाइन क्या कहलाएगी हमारी, सेकंड कहलाएगी, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक। चलिए आगे बढ़े। अब यहाँ पर हम बात करेंगे टेंजेंट टू अ सर्कल। जो मेन यहाँ पर हमारा मेन जो, अ, टॉपिक है वो यही है, टेंजेंट की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं इस पूरे चैप्टर में, ठीक है। सो टेंजेंट की, अ, होता क्या है, सबसे पहले हम वो डिस्कस करते हैं। A tangent to a circle, एक tangent to a circle is a line, ये एक लाइन होती है that intersect the circle at only one point. Second हमने देखा था, सेकंड क्या था, एक सर्कल को दो पॉइंट पे क्या करता है, कट करके जाता है। अभी हमने सेकंड में क्या देखा है यहाँ पर, सेकंड क्या है, एक सर्कल को दो पॉइंट पे कट करके जो लाइन जाती है उसे सेकंड कहते हैं। लेकिन टेंजेंट में क्या बोला गया है, टेंजेंट क्या होती है, एक ऐसी लाइन होती है जो इंटरसेक्ट करती है सर्कल को, सर्कल को इंटरसेक्ट जरूर करती है बट ओनली वन पॉइंट, मतलब सिर्फ एक ही पॉइंट पे उसको कट करके जाएगी, और वो होता है बिल्कुल एकदम, क्योंकि हमें पता है कि जो सर्कल होते हैं वो बहुत सारे पॉइंट से बनकर, अ, पॉइंट से मिलकर बना होता है, ये हमें मालूम है। तो ऐसे ही वो किसी एक पॉइंट पर क्या होके जाती है, टच होकर जाती है, ठीक है। सो इसको यहाँ पर हम पी क्यू को क्या बोलेंगे, यहाँ पर टेंजेंट कहेंगे। क्लियर है यहाँ पर सेकंड और टेंजेंट में यही डिफरेंस है, सेकंड टू पॉइंट्स पे कट करती है लेकिन टेंजेंट ओनली वन पॉइंट से टच होकर जाती है। Okay, So in figure PQ is a tangent to a circle and R is the called the point of contact of the uh, tangent. यहाँ पर ये जो PQ है ये क्या कहलाएगी, यहाँ पर टेंजेंट कहलाएगी, ठीक है। और जो ये पॉइंट आर है, ये जो आर पॉइंट है ये क्या कहलाएगा, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट। क्या कहलाएगा, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट। जिस पॉइंट पर वो टेंजेंट टच होके निकल रहा है वो पॉइंट हमारा क्या कहलाता है, point of contact of the tangent. Okay, clear है बिल्कुल। चलिए अब आगे देखिए यहाँ पर the point of intersection of a circle and the tangent to is known as the point of contact. वही है सेम कि जहां पर सर्कल और जो टेंजेंट टच हो रहे हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, वो क्या, वो पॉइंट क्या कहलाता है हमारा, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट, ठीक है। चलिए अब हमने यहाँ टेंजेंट के बारे में पढ़ा, लेकिन टेंजेंट से रिलेटेड हम और भी चीजें यहाँ पर देखेंगे, जैसे कि number of tangents from a point on a circle. यहाँ पर हम देखेंगे कि, अ, <clears throat> किसी सर्कल में के अंदर अगर मैं पॉइंट ले लूं, वो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट मैं कहाँ ले लूं, अंदर, सर्कल के अंदर अगर एक पॉइंट है वहां से अगर मैं टेंजेंट पास करूं तो क्या होगा, ठीक है। There is no tangent to a circle passing through a point lying inside the circle. So यहाँ पर कोई भी, अब ये आप जो लाइन देख रहे हो, यहाँ पर मैं अगर बोलती हूँ कि इस पॉइंट पर अगर मुझे टेंजेंट बनाना है तो आप देखोगे जब मैं इससे पास करूंगी तो यहाँ पर ये जो लाइन्स है ये दो पॉइंट्स पे कट कर रही हैं, ये सर्कल को किस पॉइंट पे कट कर रही है? दो पॉइंट्स पर, दो पॉइंट्स पे कट कर रही है, यहाँ पर, यहाँ पर। ये लाइन भी इधर और इधर दो जगह पे कट कर रही है, ये भी दो जगह पे कट कर रही है। तो ये सारी लाइंस जो है वो क्या है? सेकेंट है, टेंजेंट नहीं है, क्योंकि टेंजेंट सिर्फ ओनली वन पॉइंट पर कट करता है। ओके, सो ऐसी कंडीशन आएगी ही नहीं, देयर इज नो टेंजेंट, ऐसा टेंजेंट होगा ही नहीं जो सर्कल को किसी ऐसे पॉइंट से पास होके जाए, किसी सर्कल के ऐसे पॉइंट से पास होकर जाए जो सर्कल के अंदर हो। ओके, आगे सेकंड केस की मैं यहाँ बात करती हूँ। There is only, uh, there is one and only one tangent to a circle passing through a point lying on the circle. अब बोला गया है, क्या बोला गया है कि सिर्फ एक ही ऐसा टेंजेंट होगा जो सर्कल के एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर पॉइंट लेती हूँ पी, ठीक है, ये पॉइंट मैंने यहाँ पर क्या ले लिया, पी पॉइंट लिया है, ठीक है। इस पी पॉइंट पर, इस पी पॉइंट की मैं बात करूं तो इस पी पॉइंट पर सिर्फ ओनली वन ही टेंजेंट होगा जो पास होकर जाएगा, मतलब एक पॉइंट पर ओनली एक ही टेंजेंट हमें मिलेगा। लेकिन अगर मैं कोई दूसरा पॉइंट ले लूं, फॉर एग्जांपल मैं यहां पर एक पॉइंट लेती हूं, इस पॉइंट को मैं क्यू बोलती हूं, तो इस क्यू को पास करने वाला भी एक टेंजेंट होगा, सिर्फ ओनली वन टेंजेंट होगा। सो वन पॉइंट से ओनली वन टेंजेंट ही पास हो सकता है। ओके, क्लियर है? सो यहाँ पर यही है second case, there is only one and only one tangent circle passing through the point lying on the circle. ठीक है, सर्कल में बहुत सारे टेंजेंट्स बन सकते हैं, लेकिन एक पर्टिकुलर पॉइंट पर सिर्फ एक ही टेंजेंट बनेगा। ठीक है, चलिए थर्ड केस देखिए यहाँ पर, there are exactly two tangents to a circle through a point lying outside the circle. अभी हमने फर्स्ट केस में देखा कि अगर पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट बीच में सेंटर में होता या फिर कहीं अंदर सर्कल के अंदर होता तो वहां पे टेंजेंट पॉसिबल नहीं है। अगर सर्कल की सरफेस में मैं वो पॉइंट ले लूं तो वहां से ओनली वन टेंजेंट फॉर्म होता है। लेकिन अभी थर्ड केस क्या है कि अगर मैं उस पॉइंट को सर्कल से बाहर लूं, ना सर्कल के अंदर ना सर्कल के ऊपर, सर्कल के बाहर, अगर मैं सर्कल के बाहर ये पी पॉइंट ले रही हूँ, ठीक है, यहाँ मैंने सर्कल के बाहर ये पी पॉइंट लिया है, ठीक, अब ये पी पॉइंट सर्कल से बाहर है। अब जब कोई पॉइंट सर्कल से बाहर है तो उस पॉइंट से सर्कल पे टेंजेंट कितने बन सकते हैं? सो, यहाँ पे क्या दिया गया है, the length, uh, there are exactly two tangents. तो अगर कोई पॉइंट बाहर है, वहां से अगर मुझे सर्कल पे टेंजेंट बनाना है तो यहाँ आप देख रहे होंगे ये टी वन एंड ये टी टू, ये एक पर्टिकुलर यहाँ पॉइंट और ये पर्टिकुलर यहाँ पॉइंट पे क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, टच होकर जा रहे हैं, ठीक है। So they are exactly two tangent. तो अगर पॉइंट बाहर होता है तो सर्कल पे दो टेंजेंट वो फॉर्म कर सकता है, ठीक है। And the length of the segment of the tangent from the external point P and the point of contact with the circle is called the length of the tangent. तो यहाँ पर बात कर रहे हैं हम length of the tangent. Length of the tangent क्या कहलाएगी, जो सर्कल, जो ये पॉइंट था जहाँ से हमने बनाया है, ठीक है, टेंजेंट, वहाँ से लेकर जो सर्कल को टच कर रहे हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये टी वन पॉइंट पे टच कर रहे हैं और ये टी टू पॉइंट पे अगर टच कर रहे हैं, सो ये जो लेंथ होगी टी वन से उस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से लेकर पी पॉइंट तक, उस एक्सटर्नल पॉइंट तक, इन दोनों की जो डिस्टेंस होती है यही क्या कहलाती है हमारी length of the tangent. Tangent की लेंथ हम कहाँ से देखते हैं, जहाँ पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है एंड द एक्सटर्नल पॉइंट, इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है वही क्या कहलाता है, length of the tangent. Okay, ये समझ में आया। सो टी वन पी ये भी क्या है, length of the tangent, and P T two यहाँ पर ये भी क्या है, length of the tangent. Okay, चलिए नाउ <clears throat> अब हम यहाँ पर बात करेंगे two circles and the common tangent. अभी हमने एक सर्कल और एक ही टेंजेंट की बात करी है, सर्कल और उसके टेंजेंट्स के बारे में, लेकिन अब बात करेंगे हम यहाँ पर टू Circles के बारे में। अगर दो सर्कल हैं तो टेंजेंट किस तरीके से बनेगा। ओके, चलिए, when circles intersect in two points, पहला केस है अगर दोनों सर्कल जो है वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं, that means वहाँ पर क्या हो रहे हैं, दो पॉइंट आ रहे हैं। That means यहाँ पर आप देखोगे ये दोनों सर्कल, ये और ये दोनों सर्कल इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पर क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं, दिख रहा है। तो अगर ऐसी, ऐसा केस हो तो in this case there, uh, there will be two common tangents P Q and R S to the two circles as shown in figure. अब आप यहाँ देखोगे ऐसे केस में क्या होगा, दो टेंजेंट्स हमें मिलेंगे और दोनों कॉमन होंगे, मतलब वो इस फर्स्ट सर्कल, इस फर्स्ट सर्कल का भी टेंजेंट होगा और सेकंड सर्कल का भी टेंजेंट कहलाएगा, ठीक है। तो दोनों सर्कल के दो टेंजेंट होंगे और सेम होंगे, that is P Q and R S. आप देखोगे ये आर एस, अ, जो सर्कल फर्स्ट सर्कल है यहाँ पर, इस फर्स्ट सर्कल को कहाँ पे टच कर रहा है, सी पॉइंट पर, point of contact, and circle जो दूसरा सर्कल है उसको डी पॉइंट पर क्या कर रहा है, टच कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर पी क्यू जो है वो यहाँ पर फर्स्ट को ए पर और सेकंड को बी पर टच कर रहा है। That means ये आर एस फर्स्ट सर्कल का भी टेंजेंट है और सेकंड का भी, पी क्यू भी फर्स्ट और सेकंड दोनों का टेंजेंट है, ठीक है। सो, अब द सेकंड केस यहाँ पर क्या है, व्हेन सर्कल टच एक्सटर्नली, अगर सर्कल क्या करते हैं, एक्सटर्नली टच करते हैं, that means वो इंटरसेक्ट नहीं हो रहे, यहाँ इंटरसेक्ट कर रहे हैं बट यहाँ अब क्या कर रहे हैं, सिर्फ ओनली टच कर रहे हैं एक पॉइंट पर, ठीक है। सो इस टाइम पे क्या होगा, ऐसे केस में the two circles will have three common tangents L M, P Q and R S. तो ऐसे केस में क्या होगा, तीन टेंजेंट्स हमें मिलेंगे, P Q, R S and बीच में एल एम भी मिलेगा, जो उनके क्या होगा, जहाँ पर वो टच कर रहे हैं वहाँ पर एक और टेंजेंट हमें मिल जाएगा। बाकी P Q and R S जैसे यहाँ ऊपर और नीचे, ऊपर वाले केस में मिला था P Q and R S, similarly उसी तरीके से मिलेंगे और एक एक्स्ट्रा टेंजेंट हमें मिलेगा जो कि होगा सेंटर से निकलता हुआ जाएगा बीच में से जहाँ से वो टच कर रहा है एल एम। सो इस, इस केस में क्या होगा, जब दो सर्कल एक्सटर्नली टच करेंगे ओनली तो वो क्या कहलाएँगे, उसमें क्या हो जाएगा, तीन मुझे टेंजेंट्स यहाँ पर मिलेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सो नेक्स्ट केस यहाँ पर है case third, when one circle lies entirely outside the uh, other circle without having a common point. अब यहाँ पर क्या है, तीसरा केस है कि वो सर्कल टच ही नहीं है, सर्कल दोनों क्या है, अलग अलग है। ठीक है, जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे फर्स्ट सर्कल और ये सेकंड सर्कल जो है दोनों क्या है, अलग है, टच भी नहीं कर रहे ना इंटरसेक्ट कर रहे। ओके, ऐसे केस में क्या होगा, in this case there will be four common tangents, जिसमें क्या होगा, फोर कॉमन टेंजेंट्स हमें मिलेंगे, कॉमन होंगे मतलब वो दोनों के ही टेंजेंट कहलाएँगे, जो कि है P Q, R S, J K and L M. P Q देखो आप वही सेम ऊपर से जा रहे हैं, आर एस यहाँ नीचे से जा रहा है, दो टेंजेंट यहाँ पे कैसे जा रहे हैं, क्रॉस में। आप देखोगे ये जे के एंड यहाँ पर ये एल एम, ये इस तरीके से इस पॉइंट इस पॉइंट पे कांटेक्ट है, इसका यहाँ पर है, इन दोनों का इधर है। ठीक है, सो आप देख रहे होंगे चार टेंजेंट्स मुझे इस केस में मिलेंगे। So P Q and R S are two direct common tangents. जो P Q and R S है वो कैसे हैं, डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट्स है, और डायरेक्ट क्या हो रहे हैं, मीट कर रहे हैं, जैसे कि हमने पहले के जो दोनों केसेस है उसमें देखा था। And K J and L M are two indirect common tangents, जो कि क्या है, दैट इज ट्रांसवर्सल। ये क्या किस तरीके से काम कर रहे हैं, ट्रांसवर्सल का। ठीक है, जो क्या हो रहे हैं, क्रॉस होकर यहाँ पर टेंजेंट्स बना रहे हैं। ठीक है, तो ये कहलाएँगे, अ, डायरेक्ट टेंजेंट्स और ये हो जाएँगे हमारे ट्रांसवर्सल। ओके, चलिए, जो कि होगा क्या कहलाएगा, इनडायरेक्ट कॉमन टेंजेंट्स। और ये सारे ही टेंजेंट्स क्या होंगे, कॉमन होंगे, मतलब वो फर्स्ट सर्कल और सेकंड सर्कल दोनों के ही टेंजेंट्स कहलाएँगे। ओके, सो यहाँ पर नेक्स्ट केस देखिए, when one circle lies entirely inside the other circle without having a common point. अब यहाँ पर दोनों सर, एक, एक सर्कल के अंदर दूसरा सर्कल है, ठीक है, एक सर्कल के अंदर दूसरा सर्कल है, तो ऐसे में क्या होगा, if any tangent is drawn any point of the inner circle, अगर इनर सर्कल में मैं कोई एक टेंजेंट बनाऊँ, जैसे कि यहाँ पर बना हुआ है, इसको मैं नाम दे देती हूँ पी एंड क्यू, यहाँ पे पी क्यू जो है वो इस इनर सर्कल का टेंजेंट है, जो यहाँ पर आर पॉइंट पे क्या कर रहा है, अ, यहाँ पर टच होके जा रहा है। It will intersect the outer circle in two distinct point. और यही स-, यही जो लाइन है पी क्यू, जो टेंजेंट है फर्स्ट सर्कल का, अंदर वाले सर्कल का, वो क्या कर रहा है, बाहर वाले सर्कल को दो पॉइंट पे क्या कर रहा है, कट करते हुए जा रहा है। ठीक है, therefore can not be tangent to the outer circle. तो ये पी क्यू आउटर सर्कल का तो टेंजेंट कहलाएगा नहीं, ये क्या कहलाएगा, सेकंड कहलाएगा, क्योंकि ये क्या कर रहा है, आउटर सर्कल को क्रॉस करते हुए जा रहा है, तो ये सेकंड कहलाएगा, क्योंकि यहाँ दो पॉइंट उसको मिल रहे हैं, लेकिन इनर सर्कल का क्या कहलाएगा, ये टेंजेंट। ओके, आगे <clears throat> Thus no common tangent can be drawn in this case. तो इस केस में दोनों सर्कल का कोई भी कॉमन टेंजेंट नहीं होगा। और अगर कोई ऐसा टेंजेंट है जो क्या है बाहर वाले सर्कल को टच करता हुआ जा रहा है, तो वो अंदर वाले सर्कल का टेंजेंट होगा ही नहीं, क्योंकि वो तो उसे क्या कर रहा है, टच ही नहीं कर रहा है। ओके, क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। When circles touch internally, अब यहाँ पर भी सर्कल, एक सर्कल दूसरे सर्कल के अंदर है, लेकिन वो एक पॉइंट पे मान के चलते हैं, ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट है हमारे पास सी, इस सी पॉइंट पे क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं, दोनों सर्कल सी पॉइंट पे टच कर रहे हैं। और यहाँ पर ऐसे केस में क्या होगा, हमें ओनली वन टेंजेंट मिलेगा जहाँ पर वो टच कर रहे हैं उसी पॉइंट पर, जहाँ पे अंदर वाला फर्स्ट सर्कल और बाहर वाला जो सेकंड सर्कल है, इन दोनों का जो कॉमन पॉइंट है उसी पॉइंट पर हम एक टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं और वही कॉमन टेंजेंट कहलाएगा इन दोनों circles का। ठीक है, तो ऐसे केस में ओनली वन टेंजेंट ही कॉमन होगा। अब ये आप ध्यान रखना कि अभी जितने भी हमने यहाँ पे केसेस की बात की है, सारे केसेस में हमने कॉमन की बात करी है, कॉमन टेंजेंट। हर सर्कल के अपने अलग-अलग टेंजेंट और बहुत सारे टेंजेंट हो सकते हैं, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कॉमन टेंजेंट की, तो सारे केसेस में हमने कॉमन टेंजेंट्स के बारे में पढ़ा है। ठीक है, सो यहाँ पर भी इस सर्कल में कितने ही हो सकते हैं टेंजेंट, इस अंदर वाले सर्कल का, बाहर वाले सर्कल का, बट कॉमन क्या होगा, ओनली वन ही होगा, जो उनके पॉइंट ऑफ कांटेक्ट यहाँ पे जहाँ पे दोनों सर्कल मीट हो रहे हैं, टच कर रहे हैं, उसी पॉइंट पर हमारा दूसरा जो टेंजेंट, जो टेंजेंट है वो भी बनेगा। ओके, चलिए, सो, ये लेक्चर आपका यहीं एंड होता है, लेकिन इस चैप्टर की अभी शुरुआत है। इसके बाद हम देखेंगे टेंजेंट और सर्कल से रिलेटेड हम थ्योरम देखेंगे, कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे और इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.